दोस्तों, स्वागत है आपका हाइप क्लासेस में। मैं हूँ शिवाजी। पिछले क्लास में हमने समझा था कि किस तरह से राष्ट्रीय आंदोलन का जो दौर शुरू हुआ तो उसमें सबसे पहले कांग्रेस की स्थापना होती है और कांग्रेस की जो पूर्ववर्ती संस्थाएँ हैं उसके विषय में भी मैंने आपको बताया था कौन कौन सी संस्थाएँ उससे पूर्व स्थापित हुई थी। और फिर अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, राष्ट्रीय आंदोलन का आगाज होता है। यह सब जिक्र हमने पिछले वीडियो में किया था। अब आइए समझते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन जो पूरा का पूरा अठारह सौ पचासी के कांग्रेस की स्थापना के साथ ही प्रारंभ हुआ, वह कितने चरणों में रहा और किस तरह से इसका विस्तार होता रहा। तो मुख्य रूप से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को हम लोग तीन चरणों में विभाजित कर देते हैं। पहला जो चरण है वह निश्चित रूप से अठारह सौ पचासी ईस्वी, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का वर्ष है, वहीं से शुरू होता है। राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से ही इसको शुरू माना जाता है, क्योंकि ये राष्ट्रीय आंदोलन एक राष्ट्रीय पार्टी, एक राष्ट्रीय संगठन के नेतृत्व में शुरू हुआ था। तो अठारह सौ पचासी ईस्वी से प्रथम चरण की शुरुआत होती है और उन्नीस सौ पाँच ईस्वी तक प्रथम चरण चलता है। प्रथम चरण जब हम कहते हैं राष्ट्रीय आंदोलन का, तो यह युग जो है वह मुख्य रूप से उदारवादियों का युग कहा जाता है, इसलिए इस, इस समय काल को भी उदारवादी चरण कहते हैं। उदारवादी कहने का अर्थ क्या है? उदारवादी कहने का अर्थ यह है कि जब आप कांग्रेस की स्थापना के बारे में वीडियो आपने देखा और समझा, तो उसमें आपने निश्चित रूप से गौर किया होगा कि कांग्रेस की स्थापना में जो लोग शामिल थे वह मुख्य रूप से समाज के जो मुख्य धारा के लोग थे, जो समाज के ऊपरी वर्ग थे, ऊपरी मध्यम वर्ग जो के जो लोग थे वह शामिल थे, जो बुद्धिजीवी वर्ग थे वह शामिल थे, चाहे वो वकील हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे वो शिक्षक हो, प्रोफेसर हो, इस स्तर के लोग जो बुद्धिजीवी वर्ग थे वह शामिल थे। और बुद्धिजीवियों का जो विरोध होता है वह निश्चित रूप से वह उदारवादी एक अलग तरीका होता है और वही तरीका अपनाया गया था इस चरण में। उसमें खास तौर से अनुनय विनय, प्रार्थना, आवेदन, प्रतिवेदन का यह दौर था, जिसमें अंग्रेजों, अंग्रेजों से लगातार जो कांग्रेस के माध्यम से उदारवादी नेता थे, जिसमें मुख्य रूप से दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ये महत्वपूर्ण नेता थे, मालवीय साहब थे इसमें शामिल। इस तरह के जो नेता थे उन लोगों ने उदारवादी चरण को प्रमुख बनाया। उनके द्वारा जो है सरकार को यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को बार-बार आवेदन दिया गया, प्रार्थना पत्र सौंपा गया और मांग किया गया कि सुधार किया जाए। सुधार करने का अर्थ है कि भारत में जो शासन प्रणाली है उसमें सुधार किया जाए, जो व्यर्थ का खर्च करती है ब्रिटिश गवर्नमेंट, जो भारतीय धन का नुकसान होता है उसमें कटौती की जाए, सिविल सेवा में सुधार किया जाए। इस तरह की जो मांगे थे, मांगे थी वह प्रार्थना के माध्यम से, अधिवेशन के माध्यम से इस दौर में किया गया। इसको हम विस्तार से समझेंगे। फिलहाल यह समझिए कि उन्नीस सौ पाँच इसलिए रखा गया है क्योंकि 1905 में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा बंगाल विभाजन किया जाता है और बंगाल विभाजन के बाद का जो समय है, जो विरोध है देश में, वह उग्र हो जाता है और कहते हैं कि क्रांतिकारियों का प्रवेश हो जाता है 1905 ईस्वी में। और जैसे ही क्रांतिकारियों का प्रवेश होता है तो यह चरण भी, उदारवादियों का जो चरण है, उदारवादियों का जो दौर है, उदारवादियों का जो तरीका है, वह समाप्त हो जाता है और एक नया दौर शुरू हो जाता है, जिसको क्रांतिकारी चरण या उग्रवादी चरण या भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का द्वितीय चरण कहते हैं। और द्वितीय चरण की जब हम बात करते हैं तो इसकी शुरुआत 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध से शुरू होता है और 1915 ईस्वी तक, कहीं कहीं 19 भी जिक्र किया गया 1919, लेकिन 1915 ईस्वी तक यह दौर चाली, चालू रहता है, चलता रहता है क्रांतिकारियों का चरण। इस दौर की मुख्य बातें क्या है कि इस दौर की मुख्य बातें यह है कि यह अंग्रेजों का विरोध यहाँ भी हो रहा है, लेकिन तरीका थोड़ा सा बदल गया है। यहाँ पे थोड़ा सा हिंसा का भी प्रवेश हुआ है और थोड़ा सा उग्रता का प्रवेश हुआ है। जहाँ यहाँ केवल अनुनय विनय के माध्यम से सरकार से मांगे की जा रही थी, सरकार का विरोध किया जा रहा था, यहाँ अब सड़क पर उतरकर खुलेआम विरोध किया गया, हथियारों का भी प्रयोग किया गया। क्रांतिकारियों ने सीधे सीधे अंग्रेजों का सामना किया, टक्कर लिया, हड़ताल किए गए, धरने दिए गए, प्रदर्शन किए गए। तो इस तरह के जो कार्य किए गए, तो इसलिए इस दौर को क्रांतिकारियों का युग कहा जाता है, क्रांतिकारी चरण कहते हैं या फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का द्वितीय चरण या उग्रवादी चरण भी कहते हैं। 1915 ईस्वी को इसलिए मान लिया गया है क्योंकि 1915 ईस्वी में ही दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी का भारत में वापसी होता है। 1915 ईस्वी में भारत में महात्मा गांधी के आगमन के बाद पूरे राष्ट्रीय आंदोलन का जो स्वरूप है वह गांधीमय हो जाता है, गांधी के विचारों से प्रभावित हो जाता है। हालांकि जो क्रांतिकारी चरण है या उदारवादी चरण है यह कहीं जाकर समाप्त नहीं हो सकता है। ऐसा नहीं कह सकते कि 1905 में यह बिल्कुल समाप्त हो गया, यह चलता रहा, लेकिन इस दौर में उदारवादियों की जो प्रमुखता थी वह समाप्त हो गई, क्रांतिकारियों की प्रमुखता हावी हो गई। वैसे ही क्रांतिकारी चरण 1915 या 1919 में समाप्त नहीं हुआ, बल्कि यह कम पड़ गया, इसका जो धार था वह कुंद हो गया, लेकिन यह चलता रहा उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक। इसका भी प्रभाव उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक चलता रहा, लेकिन जो प्रमुख हो गया वह था <clears throat> गांधी युग, यानी कि गांधी जी के विचारों का प्रवेश हुआ और गांधी जी के द्वारा जो जो आंदोलन किए गए, आप देख सकते हैं उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी पंद्रह में आगमन होता है और 1917 से ही चंपारण सत्याग्रह से गांधी जी अपने आंदोलन की शुरुआत कर देते हैं और राष्ट्रीय पटल पर एक महत्वपूर्ण व्यक्ति, एक महत्वपूर्ण नेता के रूप में उभर जाते हैं। और इसीलिए 1915 के बाद का जो समय काल है उसको हम लोग बड़ी आसानी से गांधी युग कह देते हैं, क्योंकि संपूर्ण राष्ट्रीय आंदोलन पर गांधी जी का प्रभाव रहता है। तो 1915 ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक जब तक कि भारत आजाद न हो जाए, इसको गांधी युग कहा गया है, क्योंकि लगातार गांधी के विचार और गांधी जी के प्रभाव जो है राष्ट्रीय आंदोलन पर देखे जा सकते हैं। 1915 में प्रवेश, 1917 ईस्वी में चंपारण सत्याग्रह और उसके बाद लगातार जो है चाहे वो असहयोग आंदोलन हो, चाहे सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, चाहे उन्नीस सौ बयालीस का भारत छोड़ो आंदोलन हो, लगातार गांधी जी का जो प्रभाव है वह कायम रहता है। तो इस तरह से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को हमने तीन चरण में बांट दिया, उदारवादी चरण, उग्रवादी या क्रांतिकारी चरण और तीसरा गांधी युग। तो आइए बारी बारी से इन तीनों चरणों में हुए घटनाक्रम को समझते हैं और कौन-कौन से नेता इस काल में महत्वपूर्ण है इसको भी समझते हैं, क्योंकि इससे सवाल पूछे जाते हैं। आपसे भले ही चरण का नाम न पूछा जाए, लेकिन इस चरण की जो महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं और जो महत्वपूर्ण व्यक्ति जुड़े हुए हैं उससे सवाल तो पूछे ही जाते हैं। इसीलिए आइए शुरू करते हैं सबसे पहले उदारवादी चरण को, यानी कि अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को। देखिए, उदारवादी चरण के जो महत्वपूर्ण बिंदु रहे हैं वो आप समझिए। सबसे पहले तो उदारवादी चरण के जो प्रमुख नेता रहे हैं, मैंने पहले भी जिक्र किया था, दादा भाई नौरोजी महत्वपूर्ण नेता थे, Surendranath Banerjee, Gopal Krishna Gokhale, Firoz Shah Mehta, Madan Mohan Malaviya, W C Banerjee, W C Banerjee का जिक्र पहले भी हुआ है। तो ये जो नेता थे यह मुख्य रूप से उदारवादी चरण से जुड़े हुए नरमपंथी नेता थे। नरमपंथी नेता थे। नरमपंथी नेता होने का तात्पर्य तो समझ ही रहे हैं, कोई भी बात को बड़े कायदे से प्रार्थना के रूप में अंग्रेजों के सामने ये रखते थे। इनका तरीका क्या था? उदारवादियों का या नरमपंथियों का जो तरीका था वह था अनुनय विनय करना, प्रतिवेदन देना, भाषण, लेख आदि के माध्यम से प्रकाशित करवाते थे लेख समाचार पत्रों में, अधिवेशन, कांग्रेस के अधिवेशन के में जो निर्णय लिए जाते थे उसको प्रकाशित करवाते थे ताकि सरकार पर दबाव बनाया जा सके, सरकार सरकार तक अपनी बात पहुंचाई जा सके। तो ये एक प्रारंभिक तरीका था उदारवादियों का, नरमपंथियों का। अठारह सौ सतासी ईस्वी में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में ही ब्रिटेन में एक भारतीय सुधार समिति की स्थापना होती है, इसका गठन होता है अठारह सौ सतासी ईस्वी में, 1887 में। और ये जो भारतीय सुधार समिति का की स्थापना ब्रिटेन में की जाती है, इसका महत्वपूर्ण जो कार्य रहा और जो मुख्य उद्देश्य था वह था कि जो भारतीयों के हित में हो वह बात ब्रिटिश गवर्नमेंट तक पहुंचाई जा सके। अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में इसका लाभ भी मिला। लाभ यह मिला कि इंडियन काउंसिल एक्ट जो पारित किया गया अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में, उसमें कुछ हद तक जो नरमपंथियों की मांगे थी, जो उदारवादियों की मांगे थी, उसको समाहित करने का सरकार ने प्रयास किया था। <clears throat> इसको आप समझ सकते हैं। उसके बाद भारतीय व्यय, जो इंडियन एक्सपेंडिचर था, जो भारत पे खर्च भारित किया गया था, उसकी समीक्षा के लिए एक वेल्बी आयोग ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्थापित की। यह एक महत्वपूर्ण विजय आप कह सकते हैं उदारवादियों का। हालांकि कोई बहुत बहुत बड़ा जीत नहीं था उदारवादियों का, कोई बहुत बड़ी भूमिका नहीं रही राष्ट्रीय आंदोलन में माना जाता है। लेकिन अगर हम यह समझे कि क्या आखिर प्राप्त किया उदारवादियों ने, नरमपंथियों ने, तो भारतीय व्यय जो था, भारत से जो पैसे खर्च किए जाते थे, उसकी समीक्षा के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बेल्बी आयोग एक स्थापित किया था। इसको आप एक प्रारंभिक विजय मान सकते हैं। अठारह सौ नवासी ईस्वी में, 1889 में लंदन में ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की स्थापना की गई और इसके सचिव विलियम डिग्बी को बनाया गया था। तो ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की जो स्थापना की गई थी लंदन में, उसका भी उद्देश्य क्या था? भारतीय जो बात कहना चाहते हैं सरकार को, उसके लिए ये एक माध्यम का कार्य करता ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया। यह भारत की समस्याओं को जो उदारवादियों की मांग थी, उन मांगों को ब्रिटिश गवर्नमेंट तक पहुंचाता। तो यह एक समझ सकते हैं कि उदारवादियों के जो कार्य का परिणाम था वो यह था। इस संस्था ने, ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया ने एक इंडिया नाम से पत्रिका भी प्रकाशित किया और इसी के माध्यम से बातों को सरकार तक पहुंचाने लगी। <clears throat> उसके बाद देखिए दादा भाई नौरोजी ने क्या क्या किया। तो दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया, यानी कि भारत से जो धन विदेश जाता है उस धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया दादा भाई नौरोजी ने, ताकि अंग्रेजों को एक यह बात समझाई जा सके कि हम इस बात को समझ रहे हैं कि भारत का आर्थिक दोहन हो रहा है। तो धन के निष्कासन का सिद्धांत बार बार पूछा जाता है, किसने दिया था? जो दादा भाई नौरोजी ने दिया था। वहीं एम जी रानाडे ने जो आधुनिक उद्योग है, यानी कि औद्योगिकरण के महत्व को समझाया कि भारत में किस तरह से इसका लाभ मिल सकता है, तो रानाडे ने इस बात को समझाया था। जबकि रमेश चंद्र दत्त बहुत महत्वपूर्ण हैं, आर सी दत्त, इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था भारत का आर्थिक इतिहास, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया। यह सब, सवाल कई बार पूछा गया इस किताब का नाम। तो इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया किसने लिखा था? तो रमेश चंद्र दत्त ने लिखा था। और इसमें इन्होंने दर्शाया था कि भारत की जो आर्थिक दशा है वह किस तरह से अंग्रेजों की नीति के वजह से खराब हो गई है, बिगड़ती जा रही है। तो इसके माध्यम से यह प्रयास किया किया गया था। इसीलिए इस युग को भी आर्थिक राष्ट्रवाद का युग कहा जाता है। इसे सिर्फ उदारवादी युग या राष्ट्रवाद का प्रथम चरण ही नहीं, बल्कि आर्थिक दृष्टिकोण से भी बहुत सारी चीज़ों को अंग्रेजों के सामने उदारवादी नेताओं ने रखा था। इसीलिए इस चरण को, इस युग को आर्थिक राष्ट्रवाद का युग भी कहा जाता है, चरण भी कहा जाता है। क्या प्रमुख मांगे रही, ये महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण मांगे रही थी उदारवादियों की? तो एक तो था कि सिविल सेवा का भारतीयकरण किया जाए, भारतीयों का जो प्रवेश नहीं हो पा रहा था सिविल सेवा में, वह प्रवेश भी सुगम किया जाए, तो एक मांग यह रहा। उसके बाद विधानसभा के विस्तार का मांग इन लोगों ने किया कि विधानसभा का विस्तार करके जो भारतीयों का प्रवेश है वह भी दिया जाए, प्रतिनिधि तो दिया जाए भारतीयों का, यह मांग इन, इन लोगों का था। फिर न्यायपालिका और कार्यपालिका को अलग करने की मांग इन लोगों ने किया था कि न्यायपालिका और कार्यपालिका यदि मिक्स रहेगा तो फिर सही न्याय नहीं हो पाएगा, कार्य नहीं हो पाएगा, इसलिए इसको अलग करने की भी मांग उदारवादियों ने किया था। साथ ही साथ जो कल्याणकारी कार्य सरकार को करनी चाहिए, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, चाहे निर्माण कार्य के क्षेत्र में हो, वह करने का, करने, करवाने के लिए भी उदारवादियों ने दबाव बनाया था अंग्रेजों पे। साथ ही साथ कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की तरह स्वशासन की मांग ये करते थे। स्वशासन का मतलब है कि ब्रिटिश सरकार के अंदर ही हमको भी अधिकार दिया जाए शासन करने का, तो स्वशासन की मांग यह ऑस्ट्रेलिया और कनाडा के में जो जिस तरह की व्यवस्था थी वह मांग भी उदारवादियों ने किया था। इसका परिणाम क्या निकला, यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप यूँ समझिए कि भारत के, आधुनिक भारत के इतिहास में उदारवादी चरण को गौण माना जाता है।
गौण मानने का अर्थ यह है कि इसकी कोई भी उपलब्धि को गिनाई नहीं जाती है, या यूँ कहें कि इसकी कोई उपलब्धि मानी नहीं जा सकती है। कोई बड़ा उपलब्धि था नहीं, आज़ादी का कोई बहुत व्यापक प्रयास इन्होंने किया नहीं, या फिर यूँ कहिए कि यह शुरुआती दौर था और शुरुआती दौर का जो तरीका हो सकता था शायद यही हो सकता था। अचानक यदि उग्रवाद और उग्रवाद और क्रांतिकारी रूप धारण करते तो शायद और भी जल्दी कुचले जाते ये। इसलिए इन्होंने जो तरीका अपनाया वह समय के हिसाब से सही हो सकता है, लेकिन इतिहास के नज़र में इसका जो स्थान है वो कोई खास महत्व नहीं रखता है। तो आज हमने आपको समझाया कि किस तरह से उदारवादी चरण में उदारवादी नेताओं ने अपनी मांगें अंग्रेजों के समक्ष रखा और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रथम चरण को सशक्त किया। अब अगले वीडियो में मैं आपको द्वितीय चरण यानी कि 1905 से लेकर 1915 ईस्वी तक जो क्रांतिकारी चरण रहा बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक एक घटनाक्रम आपको समझाएंगे जिससे हमेशा सभी परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं। तो देखते रहिए हाइप क्लासेस, वीडियोज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।